नमस्कार, मैं मनाली पांडे और आप देख रहे हैं न्यूज़ 28। स्वागत है आप सभी का बात सियासत की में। जी हाँ, कल यानी कि 20 नवंबर को गुरु नानक जयंती के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जनता का संबोधन करते हुए ये बताते हैं कि तीन कृषि कानूनों को निरस्त किया जाएगा। इस खबर के आने के बाद से जनता में हलचल सी मच गई है। कुछ लोग इस खबर को सुनने के बाद बेहद खुश नजर आ रहे हैं, तो वहीं कृषि अब भी किसान आंदोलन पर डटे हुए हैं। तो वहीं एक और ओर जब हम नजर डालेंगे तो सियासी कार बराबर इस पे अपनी सियासत खेले जा रहे हैं। जी हाँ, सियासी कारों की अपनी अपनी बयानबाजी चल रही है, तो वहीं आम जनता भी Twitter पर टिप्पणी किए जा रही है। हाल ही में एआईएमआईएम के अध्यक्ष Asaduddin Owaisi का बयान सामने आया है। ओवैसी ने केंद्र सरकार पर हमला करते हुए कहा कि सरकार के अड़ियल रवैये की वजह से 700 से ज्यादा किसानों की जान चली गई। जी हाँ, तीन कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन के लिए किसानों को बधाई देते हुए ओवैसी ने कहा, तीन कृषि कानूनों को निरस्त करने का फैसला पंजाब और उत्तर प्रदेश में आने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर रखते हुए उठाया है। ओवैसी ने आगे कहा कि 700 से ज्यादा किसानों की जान ना जाती अगर सरकार का रवैया इतना अड़ियल ना होता। ओवैसी ने ट्वीट किया कि कृषि कानून शुरू से ही असंवैधानिक है। सरकार के अहंकार ने किसानों को सड़कों पर उतरने पर मजबूर किया। अगर सरकार इतना बालहठ नहीं करती तो, तो 700 से ज्यादा किसानों की जान नहीं गई होती। किसान आंदोलन को बधाई। मोदी ने उत्तर प्रदेश और पंजाब के दीवारों पर लिखी इबारत देख ली थी, उनके पास कोई विकल्प नहीं बचा था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को घोषणा की कि केंद्र तीन कृषि कानूनों को निरस्त करेगा। तो ऐसे में Asaduddin Owaisi के इस बयान के आने के बाद से कुछ सवाल हमारे सामने खड़े होते हैं, जैसे क्या वाकई में केंद्र ने यह फैसला इसलिए लिया क्योंकि उत्तर प्रदेश और पंजाब में विधानसभा चुनाव आने वाले हैं, या फिर वाकई में इन तीन कृषि कानूनों को किसान आंदोलन के चलते निरस्त किया गया है? अपने विचार कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर लिखकर हम तक पहुंचाएं।